हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों, हम लोग बिहार दरोगा प्रारंभिक परीक्षा 2023 का जो प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं, उसमें आज हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर दो को करने वाले हैं। दोस्तों, यह प्रैक्टिस सेट हम लोग KBC NANO बुक से करेंगे और दोस्तों इसमें हम लोग 100 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करेंगे और फुल एक्सप्लेनेशन के साथ प्रैक्टिस सेट करने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले हम लोग इसमें एक प्रैक्टिस सेट समाप्त कर चुके हैं और भी हम कई पब्लिकेशन का भी प्रैक्टिस सेट कराए हुए हैं, आप उसे भी जा कर के देख सकते हैं। और दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। और दोस्तों, daily practice set bihar daroga का चलाया जा रहा है तो आप लोग कंटिन्यू बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। और दोस्तों, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हम टेलीग्राम का लिंक दे दिए हैं, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा, दे रहा है कि मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन है। एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि विटामिन ए। विटामिन ए जो है यह आपको मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन है। और विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है और यह मानव शरीर के संक्रमण संक्रमण को रोकने में मदद करता है। और विटामिन जो बी दे रहा है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है। और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है तथा विटामिन जो डी है इसकी कमी से सूखा रोग होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो, दे रहा है कि कांसा निम्नलिखित में से किसकी मिश्र धातु है। दो का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह तांबा और टीन की मिश्र धातु है। तांबा और टीन की मिश्र धातु है आपको कांसा। इसमें तांबा जो है अट्ठासी प्रतिशत तथा टीन जो है बारह प्रतिशत होता है और इसका उपयोग जो है बर्तन या मूर्ति बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन, दे रहा है कि पाइरहीलियोमीटर का प्रयोग निम्नलिखित में से किसे नापने के लिए किया जाता है। तीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह आपको सोलर रेडिएशन को मापने के लिए पाइरहीलियोमीटर का उपयोग किया जाता है, यानी कि option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार, चार में दे रहा है कि निम्नलिखित में से किस पारिस्थितिकीय तंत्र में पौधों का जैविक पदार्थ अधिकतम है। चार का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उष्णकटिबंधीय वर्षावन। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच में दे रहा है कि कार के पीछे आने वाले यातायात को देखने के लिए निम्नलिखित प्रकार के दर्पणों में से किसका उपयोग होता है। पाँच का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। उत्तल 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 को हम लोग अभिसारी दर्पण द्वारा प्रतिबिंब आभासी सीधा और वस्तु से छोटा बनता है, यानी कि उत्तल दर्पण द्वारा उत्तल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वह आभासी सीधा और वस्तु से छोटा बनता है। इसके द्वारा काफ़ी बड़े क्षेत्र की वस्तुओं का प्रतिबिंब एक छोटे से क्षेत्र में बन जाता है। इस प्रकार आपको उत्तल दर्पण का दृष्टि क्षेत्र अधिक होता है, इसलिए इसका उपयोग वाहनों में पीछे के यातायात के दृश्य अवलोकन के लिए किया जाता है, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक जो है बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में उपयोग किया जाता है। छः का राइट आंसर हो जाएगा option number A polycarbonate. Option number A right answer हो जाएगा। बुलेट प्रूफ ग्लास के निर्माण में पॉलीकार्बोनेट, थर्मोप्लास्टिक या लैमिनेटेड ग्लास की परतों का उपयोग किया जाता है और पॉलीएमाइड पॉलीएमाइड केवलर का प्रयोग बुलेट प्रूफ जैकेट के निर्माण में होता है। पॉलीएमाइड केवलर जो हो जाएगा इसका प्रयोग बुलेट प्रूफ जैकेट में होता है। इसका right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात में दे रहा है कि सेरे सेरेब्रल पाल्सी सेरेब्रल पाल्सी एक प्रसिद्ध मस्तिष्क संबंधी विकार है जो सामान्यतः पाया जाता है। सात का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह छोटे बच्चों में पाया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। आठ में आपको कह रहा है कि पराश्रव्य वे ध्वनियाँ हैं जिनकी आवृत्ति होती है। आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बीस हजार हर्ट्ज से अधिक। Option number A right answer हो जाएगा। जिसकी आवृत्ति बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है, इन तरंगों को सबसे पहले गाल्टन ने एक सीटी के द्वारा उत्पन्न किया था और मनुष्य के कान इन तरंगों को सुन नहीं सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में दे रहा है कि हर्ट्ज में क्या नापा जाता है। नाइन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसमें आवृत्ति को नापा जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस में दे रहा है कि मनुष्य के शरीर के किस अंग में लिम्फोसाइट का निर्माण होता है। दस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अस्थि मज्जा में होता है। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह।
ग्यारह में दे रहा है कि कपड़े साफ करने में प्रयोग होने वाले डिटर्जेंट हैं। ग्यारह का राइट आंसर हो जाएगा option number D sulphonate. Option number D right answer हो जाएगा। डिटर्जेंट ऐसे पृष्ठ संक्रिय पदार्थ है जिसके तंतु विलयन में सफाई करने की क्षमता होती है और यह प्रायः एल्किल बेंजीन सल्फोनेट होते हैं। Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह में आपको दे रहा है कि बैकेलाइट निम्नलिखित के संघनन से बनता है। बारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फिनॉल तथा फार्मेलिडाइड के संघनन से बनता है। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह में आपको दे रहा है कि जलयोजित कॉपर सल्फेट का रासायनिक सूत्र है। तेरह का राइट आंसर हो जाएगा option number D C U S O four dot five S two O. Option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह में दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु विद्युत की बेहतर सुचालक है। चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि चांदी। चांदी जो है विद्युत का बेहतर सुचालक है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह में कह रहा है कि चाइनीज खाना में आमतौर पर प्रयुक्त सिरका वास्तव में इनमें से क्या है। पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह आपको एसिटिक एसिड है। चाइनीज खाना में आमतौर पर प्रयुक्त होने वाला सिरका का रासायनिक नाम एसिटिक एसिड है, जिसका रासायनिक सूत्र आपका हो जाएगा C H three C double O H. Next देख लेते हैं, यानी कि इसका right answer option number C हो जाएगा एसिटिक एसिड। क्वेश्चन नंबर सोलह दे रहा है कि निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है, रियासत है और उसके शासक है। सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि होसेल का जो वीर वल्लाल जो दे रहा है यह आपका सही नहीं है। आपका देवगिरी के शंकर देव सही है, माफ कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह में आपको कह रहा है कि निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है, रियासत है और शासक है। तो इसका right answer option number B हो जाएगा, यानी कि वारंगल के जो रियासत है इसके शासक रामचंद्र देव दे रहा है, यह गलत है। अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण भारत पर आक्रमण के समय देवगिरी के शासक जो थे, देवगिरी के शासक रामचंद्र देव थे, जो कि वारंगल दे रहा है, ये आपका गलत हो जाएगा। और उसके बाद तेरह सौ बारह ईस्वी में रामचंद्र देव की मृत्यु के बाद उनका पुत्र शंकर देव देवगिरी के शासक बना, यानी कि देवगिरी के शासक शंकर देव ये सही है। होसेल के शासक वीर वल्लाल सही है और मथुरा के शासक वीर पांड्या सही है। Option number B right answer हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह में आपको दे रहा है सूची वन और सूची टू को मिलान करना है और बताना है कि इसमें से कौन सही है। सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि गंधार जोन है, गंधार यह हो जाएंगे कुषाण। उसके बाद जूनागढ़ शिलालेख जोन है यह आपको रुद्रदमन प्रथम हो जाएगा और मिलिंद पनहो आपका हो जाएंगे मिनेंडर और तक्षशिला लेख जोन हो जाएगा वह पतिक हो जाएगा। यानी कि एक का तीन, बी का चार, सी का एक और डी का दो हो जाएगा, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह में आपको दे रहा है कि जौनपुर राज्य का अंतिम शासक कौन था। अठारह का राइट आंसर हो जाएगा option number B Hussain Shah. Hussain Shah जो थे यह जौनपुर राज्य के अंतिम शासक हुसैन शाह था। उसे दिल्ली के लोदी सुल्तान बहलोल लोदी ने पराजित किया एवं जौनपुर को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में दे रहा है कि विक्रमशिला बिहार का संस्थापक कौन था। उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C Dharmapala. Dharmapala जो था विक्रमशिला बिहार का संस्थापक था, जिसकी स्थापना पाल शासक धर्मपाल ने आपको सात सौ पचहत्तर से सात सौ आठ सौ ईस्वी तक इनका था शासनकाल था इनका। और यह महाविहार चार शताब्दियों तक शिक्षा का प्रमुख केंद्र था Vikramshila. Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस में दे रहा है कि ऋग्वैदिक काल के प्रारंभ में निम्नलिखित में से किसे महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति समझा जाता था। बीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गाय को। वैदिक काल में आर्यों की आर्थिक स्थिति का मूलाधार पशुधन गाय मुद्रा की भांति समझी जाती थी। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित में से किसे हिरण्यगर्भ धार्मिक कार्य कराया था। निम्नलिखित में से किसने हिरण्यगर्भ धार्मिक कार्य कराया था। इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दंती दुर्ग ने। दक्कन में राष्ट्रकूट कर्नाटक के चालुक्य राजाओं के अधीनस्थ थे और आठवीं सदी के मध्य में राष्ट्रकूट प्रधान दंती दुर्ग ने ही अपने चालुक्य स्वामी की अधीनता मानने से इनकार कर दिया, उसे हराया और हिरण्यगर्भ यानी कि सोने का गर्भ नामक एक अनुसंधान किया। जब वह अनुसंधान ब्राह्मणों की सहायता से संपन्न किया जाता था तो यह माना जाता था कि इसे याचक जन्म का क्षत्रिय न होते हुए भी क्षत्रिय के रूप में दोबारा क्षत्रित्व प्राप्त कर लेता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस में आपको दे रहा है कि चंगेज खान का मूल नाम था। बाईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तेमुचिन। Changez Khan का जन्म ग्यारह सौ बासठ के आसपास आधुनिक मंगोलिया को उत्तरी भाग में ओनेन नदी के निकट हुआ था। उसका वास्तविक नाम या प्रारंभिक नाम तेमुचिन था। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस में आपको दे रहा है कि ब्रिटिश पत्रकार एच डब्ल्यू नेविनसन जुड़े थे। तेईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी स्वदेशी आंदोलन से। ब्रिटिश पत्रकार एच डब्ल्यू नेविनसन स्वदेशी आंदोलन से जुड़े थे और इन्होंने चार महीने तक भारत में रहकर मैनचेस्टर गार्जियन, ग्लासगो हेराल्ड तथा डेली क्रॉनिकल में लिए रिपोर्टिंग की थी। बाद में इन्होंने इस रिपोर्ट को the new the new spirit in India नाम से पुस्तक के रूप में संपादित किया था। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस में दे रहा है कि अपनी फांसी से पूर्व निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किस एक ने पीने हेतु दिए गए दूध को अस्वीकार कर दिया और कहा, अब मैं केवल अपनी माँ का दूध लूंगा। चौबीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C Ram Prasad Bismil. Next देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव दे रहा है कि निम्नलिखित में से प्राचीन भारत की कौन सी लिपि दाहिने से बाईं ओर लिखी जाती थी। पच्चीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी खरोष्टी लिपि। Option number C right answer हो जाएगा। सिंधु घाटी चित्रलिपि को छोड़कर खरोष्टी भारत की दो प्राचीनतम लिपियों में से एक है और यह दाएं से बाईं ओर लिखी जाती थी। सम्राट अशोक के शाह शाहबाजगढ़ी और मनसेहरा अभिलेख खरोष्टी लिपि में लिखवाए गए हैं। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में दे रहा है कि ठगों का उन्मूलन किसके नेतृत्व में हुआ था। छब्बीस का राइट आंसर हो जाएगा option number B captain Sleeman के नेतृत्व में हुआ था। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस दे रहा है कि इंडिया फॉर इंडियंस किताब किसने लिखी है। सत्ताईस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए या सी आर दास के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। क्वेश्चन नंबर उनतीस अट्ठाईस अट्ठाईस में आपको दे रहा है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में कि स्वर्ण भूमि का वह राजा कौन था जिसने नालंदा में एक बौद्ध विहार की स्थापना की तथा उसके रख रखाव हेतु अपने दूत द्वारा देवपाल से पांच गांव दान में देने के लिए प्रार्थना की थी। अट्ठाईस का राइट आंसर हो जाएगा option number C Balputra Dev. Option number C right answer हो जाएगा। बंगाल के पाल वंशीय शासक देवपाल ने सुमात्रा और जावा के शैलेंद्र वंशी शासक बाल पुत्र देव के द्वारा बनवाए गए बौद्ध विहार के अनुरक्षण के लिए पांच गांव अनुदान प्रदान किए। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस उनतीस में दे रहा है कि इनमें से किसने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के कंट्रोल के खिलाफ बगावत नहीं की। उनतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि हैदराबाद का निजाम। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीस।
दे रहा है कि कौटिल्य की पुस्तक अर्थशास्त्र किस विषय पर आधारित है। तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह शासन कला के सिद्धांत और अभ्यास पर आधारित है। Option number B right answer हो जाएगा। कौटिल्य को हम लोग विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं। और दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में आपको दे रहा है कि भारत में किसके शासनकाल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ। इकतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी को आपको इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ ने पंद्रह सौ निन्यानवे में स्थापित ईस्ट इंडिया कंपनी के पूर्व के साथ व्यापार करने का अधिकार पत्र दे दिया। इस समय भारत का शासन, इस समय भारत में अकबर का शासन था, यानी कि option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस में दे रहा है कि इंडिका का लेखक कौन था। बत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मेगास्थनीज। मौर्य इतिहास जानने का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत यूनानी राजदूत मेगास्थनीज द्वारा लिखी गई इंडिका है। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस में दे रहा है कि फ्रंटियर गांधी किसे कहा जाता है। तैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Khan Abdul Ghaffar Khan को फ्रंटियर गांधी कहा जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस दे रहा है कि पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी। चौंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, माफ़ कीजिएगा, पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ इकसठ में। पानीपत की तीसरी लड़ाई चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को अहमद शाह अब्दाली तथा मराठों के बीच हुई थी, जिसमें मराठों की हार हुई थी, यानी कि option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस में आपको दे रहा है कि बुलंद दरवाजा निम्नलिखित में से कहाँ है। पैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह आपको फतेहपुर सीकरी में है। Option number C right answer हो जाएगा। और मुगल सम्राट अकबर ने करवाया था यह बुलंद दरवाजा। बुलंद दरवाजा का निर्माण जो है मुगल सम्राट अकबर के द्वारा करवाया गया था और यह स्थापत्य कला का उत्कृष्ट नमूना है। Option number C right answer हो जाएगा। प्रश्न संख्या आपको छत्तीस में कह रहा है कि अधोलिखित में कौन शीत महासागर धारा नहीं है। छत्तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अगलुहास। अगलुहास जो है यह आपको शीत महासागर की धारा नहीं है। अगलुहास दक्षिण हिंद महासागर में उत्तर से दक्षिण दिशा में प्रवाहित होने वाली गर्म जलधारा है। Option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस।
दे रहा है कि निम्नलिखित युग्मों में कौन सही सुमेलित नहीं है, यह आपको बताना है। सैंतीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मालदीव जो मलाबो दे रहा है यह सही नहीं है। मालदीव की राजधानी माले है। गिनी बिसाऊ की राजधानी बिसाऊ सही है। ताइवान का ताइपेई और निकारागुआ का मानागुआ, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है यह सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, अड़तीस में पर्वतीय दर्रा दे रहा है और रात दे रहा है, यानी कि सूची वन को सूची टू से मिलान करना है। अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि माना दर्रा जो है वह आपको उत्तराखंड में है, नाथुला दर्रा सिक्किम में, जोजिला दर्रा जो है वह हिमाचल प्रदेश में और शिपकिला दर्रा जम्मू कश्मीर में है, यानी कि अड़तीस का right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनचालीस। उनचालीस में दे रहा है कि बराबर की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय के रूप, आश्रय गृह के रूप में किया था। बराबर की गुफाओं का उपयोग किसने आश्रय गृह के रूप में किया था। उनचालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आजीविकों ने। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस। दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन भारत में ज्वालामुखी द्वीप है। चालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बैरन द्वीप। बैरन द्वीप बंगाल की खाड़ी के अंडमान निकोबार में पोर्ट ब्लेयर से 135 किलोमीटर दूर उत्तर पूर्व में अवस्थित है और यह दक्षिण एशिया का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है और इस ज्वालामुखी से पहला उद्गार सत्रह सौ सतासी ईस्वी में हुआ था, यानी कि option number D right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस में दे रहा है कि नीरी स्थित है। इकतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह नागपुर में स्थित है। वर्ष उन्नीस सौ पचासी में केंद्रीय सार्वजनिक स्वास्थ्य अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान के रूप में राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान नीरी यानी नीरी नागपुर में स्थापना की गई थी। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस में दे रहा है कि निम्नलिखित राज्यों में से किसके द्वारा अपना वन अपना धन योजना प्रारंभ की गई है। बयालीस का राइट आंसर हो जाएगा option number C Himachal Pradesh के द्वारा। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 43 दे रहा है कि निम्नलिखित में से जनजाति और राज्य की कौन सी जोड़ी सही नहीं है। 43 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी टोडा जो केरल दे रहा है यह आपका सही नहीं है। टोडा जनजाति द्रविड़ियन समूह से संबंधित है तथा तमिलनाडु के नीलगिरी पहाड़ियों पर निवास करती है, यह आपका सही नहीं है। भील गुजरात सही है, गद्दी हिमाचल प्रदेश सही है और कोटा तमिलनाडु सही है। Option number D right answer हो जाएगा।
चौवालीस में आपको दे रहा है कि निम्नलिखित खनिजों में से किस खनिज के उत्पादन में भारत विश्व में अग्रणी है। चौवालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चादरी अभ्रक। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस दे रहा है कि भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है। पैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। Option number B right answer हो जाएगा। भारत सरकार का सबसे बड़ा विधि अधिकारी होता है यह महान्यायवादी। भारत का महान्यायवादी न तो संसद का सदस्य होता है, लेकिन वह किसी भी सदन में बोल सकता है, किंतु उसे मत देने का अधिकार नहीं है और उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। उनके प्रसाद प्रयत्न पद धारण करता है। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस में दे रहा है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में राष्ट्रीय भूमि अभिलेख आधुनिकर आधुनिकीकरण कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था। छियालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 2008 ईस्वी में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस दे रहा है कि हरित क्रांति संबंधित है। सैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी गेहूं के उत्पादन से। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। अड़तालीस में दे रहा है कि निर्धनता का दुष्चक्र की अवधारणा संबंधित है। अड़तालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी नकर्से से। Option number B right answer हो जाएगा। उन्नीस सौ तिरपन में उन्नीस सौ तिरपन में अर्थशास्त्री रैगनर नक्स ने अपनी पुस्तक problem of capital formation in under developed countries की अवधारणा का विस्तार से वर्णन किया और यह मत व्यक्त किया कि गरीब देश निर्धनता के दुष्चक्र के कारण गरीब बने हुए हैं। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनचास दे रहा है कि राष्ट्रीय नवीनीकरण फंड का गठन निम्न में से किस उद्देश्य से किया गया था। उनचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सामाजिक सुरक्षा हेतु। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचास में दे रहा है कि निम्नलिखित में से कुलगार्डी में कौन सी क्रिया संपन्न होती है। पचास का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सोना खनन। दोस्तों आप लोग का इसमें कितना स्कोर हो रहा है आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्यावन में दे रहा है कि 19 एस्टरीज कहाँ पर स्थित है। 90 एस्टरीज कहाँ पर स्थित है। 51 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यह हिंद महासागर में स्थित है। हिंद महासागर में अवस्थित है 90 estuaries. Option number B right answer हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर बावन में आपको कूट दे रहा है, बताना है कि इसमें से कौन सही है। दे रहा है कि विश्व के 80% सक्रिय ज्वालामुखी निम्नलिखित में से किन पेटियों में पाए जाते हैं। आपको बताना है कि इसमें से कौन सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मध्य महाद्वीपीय पेटी और हरी प्रशांत पेटी में पाए जाते हैं, यानी कि option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन। तिरपन में दे रहा है कि भारत अवस्थित है। तिरपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अक्षांश आठ डिग्री चार मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर तथा देशांतर अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से संतानवे डिग्री दो पाँच मिनट पूर्वी पूर्वी के मध्य स्थित है, यानी कि option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौवन में दे रहा है कि असम कुल मिलाकर कितने राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों से घिरा हुआ है। चौवन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सात। असम राज्य को पश्चिमी बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश सात राज्यों की सीमाएं छूती है तथा दो देश भूटान और बांग्लादेश की सीमा असम राज्य से मिलती है। Option number B right answer हो जाएगा। पचपन में दे रहा है कि रेगुर किसका नाम है। पचपन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह काली मिट्टी का नाम है। Option number C right answer हो जाएगा। और काली मिट्टी कपास की खेती के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 56 में दे रहा है कि हमारे अंतरिक्ष में कितने तारामंडल है। अंठावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नवासी। हमारे अंतरिक्ष में 89 तारामंडल है। Option number C right answer हो जाएगा। 57 में दे रहा है कि हरित क्रांति के कारण निम्नलिखित फसलों में से किसके उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि हुई। संतावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गेहूं की फसल में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 58 दे रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा गुजरती है। अंठावन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 180 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा के अनुसार। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनसठ में दे रहा है कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र जैव विविधता का तप्त स्थल है। उनसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पश्चिमी घाट। Option number B right answer हो जाएगा। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। डेली प्रैक्टिस सेट बिहार दरोगा का चलाया जा रहा है और बिहार एसएससी का भी प्रैक्टिस सेट चलाया जाएगा। परीक्षा आपको पाँच मार्च को है। भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है। साठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैक्सिको से होकर के नहीं गुजरती है। भूमध्य रेखा पर Ecuador, Colombia, Brazil, Sao Tome Principe, Gabon, Congo गणराज्य, जनतांत्रिक कांगो गणराज्य, युगांडा, केन्या, सोमालिया, मालदीव, इंडोनेशिया तथा किरिबाती स्थित है, जबकि मैक्सिको कर्क रेखा पर स्थित है। Option number B right answer हो जाएगा।
इकसठ में दे रहा है कि गदर आंदोलन की स्थापना की थी। इकसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लाला हरदयाल ने। लाला हरदयाल ने आपको गदर आंदोलन की शुरुआत किया था, 1913 में किया था, संयुक्त राज्य अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को नगर में गदर दल का गठन किया था 1913 में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 62 दे रहा है कि संविधान के तिहत्तरवें संशोधन का संबंध किससे है। बासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पंचायती राज अधिनियम से है। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 63 दे रहा है कि भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है। तिरसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी संविधान। संविधान जो है सर्वोच्च है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौंसठ। चौंसठ में दे रहा है कि निम्नलिखित में से भारत के संविधान के किसमें पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन और वन्य जीव की रक्षा के प्रावधान पाए जाते हैं। चौंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ए और बी दोनों, यानी कि केवल राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में और केवल मूल कर्तव्यों में। Option number C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंसठ दे रहा है कि संघीय लोक सेवा आयोग की नियुक्ति कौन करता है। पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है और यह अनुच्छेद संविधान के अनुच्छेद 310 के अनुसार संघ लोक सेवा आयोग की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियासठ में आपको दे रहा है कि पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य है। छियासठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ग्रामवासियों में शक्ति का विकेंद्रीकरण। Option number C right answer हो जाएगा। और पंचायती राज जो है यह संविधान के अनुच्छेद 40 में आपको यह दिया गया है। इस व्यवस्था के द्वारा संविधान में दिया गया अनुच्छेद 40 है जो कि पंचायती राज से संबंधित है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 67 दे रहा है कि लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था। सड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ बावन में हुआ था। लोकसभा का पहला आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुआ था और कुल चार सौ नवासी सीटों के लिए निर्वाचित हुए, जिनमें कांग्रेस के तीन सौ चौंसठ सीट पर विजय हासिल हुई। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़सठ में आपको दे रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है। अड़सठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक सार्वभौम समाजवादी धर्मनिरपेक्ष और प्रजातांत्रिक गणतंत्र के रूप में घोषित किया गया है। Option number C right answer हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर उनहत्तर में दे रहा है कि राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं। उनहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छः वर्ष के लिए। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है, चूँकि एक राज्यसभा जो है एक अस्थायी सदन है। प्रति दो वर्ष के बाद इसके एक तिहाई जो सदस्य है वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर में दे रहा है कि हुडको का अर्थ है। सत्तर का राइट आंसर हो जाएगा option number A, housing and urban development corporation. Option number A right answer हो जाएगा। इसकी स्थापना 1970 में की गई थी। क्वेश्चन नंबर 71 में आपको दे रहा है कि आठवीं योजना के अंतर्गत जीडीपी को निम्न स्तर तक बढ़ाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। 71 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पाँच दशमलव छः परसेंट, यानी कि option number D right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बहत्तर दे रहा है कि भारत में अधिकांश व्यक्ति बेकार है। 72 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कृषि में। Option number B right answer हो जाएगा। कृषि में छिपी बेरोजगारी पाई जाती है, इसलिए छिपी बेरोजगारी पाई जाती है कृषि में। ऐसा इसलिए होता है कि कृषि में जितने व्यक्ति लगे हैं उनमें से यदि कुछ लोगों को अलग कर दिया जाए तो सीमांत उत्पादकता में कोई कमी नहीं होगी। Option number B right answer हो जाएगा। मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया है। 73 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बयालीस बयालीसवें संशोधन के द्वारा। संविधान के भाग चार के ए के अनुच्छेद इक्यावन के ए में आपको मौलिक कर्तव्य है जो कि बयालीसवें संशोधन 1976 के द्वारा आपको जोड़ा गया है। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 74 दे रहा है कि लोकसभा निर्वाचन संख्या को किस संशोधन के द्वारा बढ़ाया गया। 74 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इकतीसवें संशोधन के द्वारा बढ़ाया गया था। संविधान अधिनियम 1973 के द्वारा अन्य बातों के साथ साथ लोकसभा में राज्यों के प्रतिनिधित्व की अधिकतम संख्या 500 से बढ़ाकर 525 तथा केंद्र शासित प्रदेशों के सदस्यों की अधिकतम संख्या 25 से घटाकर 20 किया गया। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 75 में आपको दे रहा है कि इनके प्रशासन के लिए नगरपालिका संगठनों को तैयार किया गया। 75 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नगर और छोटे शहरों, नगर और छोटे शहरों। Option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन 76 दे रहा है कि भारत में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। छिहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 24 अप्रैल को।
क्वेश्चन नंबर 77 में दे रहा है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के अवकाश ग्रहण की उम्र है 77 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पैंसठ वर्ष। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित नहीं है। अनुच्छेद 124 के दो के अनुसार ए, एक बार नियुक्त होने के बाद इनके अवकाश ग्रहण करने की आयु पैंसठ वर्ष है। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 78 दे रहा है कि विभिन्न राजनीतिक दलों की स्वीकृति राष्ट्रीय पार्टी अथवा प्रादेशिक पार्टी के रूप में कौन प्रदान करता है। अठहत्तर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चुनाव आयोग। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनासी में दे रहा है कि भारत के उपराष्ट्रपति के चुनाव करने वाले सदस्य होते हैं। उनासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि पार्लियामेंट के। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है और संविधान के अनुच्छेद तिरसठ के अनुसार उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संविधान के दोनों सदनों यानी कि राज्यसभा तथा लोकसभा के सदस्यों के द्वारा संयुक्त रूप से होता है। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 80 मैथ का क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि सात मीटर। क्वेश्चन नंबर इक्यासी में दे रहा है, इसका राइट आंसर ये भी मैथ है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि घाटा हुआ है। आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के इसे बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 82 दे रहा है कि अतिवादियों तथा उदारवादियों के पुनर्मिलन की प्रक्रिया में मुख्य शिल्पी निम्न में से कौन था। बेरासी का राइट आंसर हो जाएगा option number A Annie Besant. 1907 ईस्वी के कांग्रेस के अधिवेशन में नरम और गर्म दल में विभाजित कांग्रेस को 1916 ईस्वी में कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में पंडित बाल गंगाधर तिलक और मिसेज एनी बेसेंट के सहयोग से एकीकरण किया। इस अधिकरण की इस अधिवेशन की अध्यक्षता जो किए थे अंबिका चरण मजूमदार ने किया था और इसके अतिरिक्त 1916 ईस्वी में कांग्रेस और मुस्लिम लीग में समझौता हो गया ताकि संवैधानिक सुधारों की एक योजना अपनाई जा सके। Option number A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 83 इसका right answer option number B हो जाएगा यानी कि 16 सेकेंड। क्वेश्चन नंबर 84 में आपको दे रहा है कि मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है। चौरासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद 24। शोषण के विरुद्ध अधिकार का वर्णन अनुच्छेद 23 और 24 में है और अनुच्छेद 23 में मानव के दुर्व्यवहार और बलात्श्रम के प्रतिबंध से संबंधित कानून एवं अनुच्छेद 24 में कारखानों आदि में बालकों के नियोजन और उन्हें खतरे वाले कार्यों में लगाने से रोकने से संबंधित है। Option number D right answer हो जाएगा।
पचासी में दे रहा है कि विधि के प्रश्न पर भारतीय सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसको है। पचासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति को। Option number B right answer हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 143 के अंतर्गत राष्ट्रपति विधि संबंधित सलाह सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से ले सकता है, जबकि राष्ट्रपति उसके सलाह को मानने के लिए बाध्य नहीं है। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 86 में दे रहा है कि केंद्र तथा राज्यों के विवादों का समाधान करना भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के जिस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है वह है। 86 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आता है। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 131 में सर्वोच्च न्यायालय के उन अधिकारों का वर्णन है जिसके तहत केंद्र और राज्यों के विवादों का समाधान किया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 87 दे रहा है कि श्रीहरिकोटा द्वीप अवस्थित है निकट। 87 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पुलिकट झील के। Option number D right answer हो जाएगा। 88 में दे रहा है कि किस मुगल बादशाह ने बलबन के द्वारा प्रारंभ किया गया दरबारी रिवाज सिजदा समाप्त कर दिया था। 88 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी शाहजहां ने। Option number C right answer हो जाएगा। 89 में दे रहा है कि भारत में अंग्रेजों ने अपना पहला किला कहाँ बनवाया। नवासी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मद्रास में। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नब्बे। नब्बे में आपको दे रहा है कि उस्ताद अमजद अली खान किस वाद्य यंत्र के लिए प्रसिद्ध है। नब्बे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह सरोद वाद्य यंत्र के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट देख लेते हैं, दे रहा है कि भारत में सबसे छोटा दिन होता है। इक्यानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 21 दिसंबर को। क्वेश्चन नंबर बानवे में कह रहा है कि कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। बानवे का राइट आंसर हो जाएगा option number C Mahanadi. Mahanadi जो है बंगाल की खाड़ी में गिरती है। Option number C right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरानवे दे रहा है कि सौर परिवार में सबसे तप्त ग्रह कौन है। 93 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वीनस। वीनस यह बुध की तुलना में सूर्य से अधिक दूर स्थित है, तथापि यह सर्वाधिक गर्म ग्रह है। इसका सूर्य के सम्मुख अधिकतम तापमान 100 डिग्री सेंटीग्रेड है। Option number C right answer हो जाएगा। दे रहा है आपको यह मैथ का है, आप स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिए, इसका हम राइट आंसर बता देते हैं। 94 इसका right answer option number B हो जाएगा 8.1%। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 95 दे रहा है कि आय जो जमा है और उस उसकी विनियोग नहीं है उसे क्या कहा जाता है। पंचानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जमा पूंजी। Option number C right answer हो जाएगा।
96 में आपको दे रहा है कि 96 में कि काले वस्त्रों के मुकाबले श्वेत वस्त्र शीतल क्यों होते हैं। 96 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि उनके पास जो प्रकाश पहुंचता है उसे वे परिवर्तित कर देते हैं। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 97 में दे रहा है कि एक श्वेत तथा चिकनी सतह कैसी होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ताप की खराब अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक। Option number B right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 98, 98 में दे रहा है कि विद्युत सेल स्रोत है। अंठानवे का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह विद्युत धारा का। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 99 दे रहा है कि जब दो परमाणुओं के बीच आबंध बनता है तो प्रणाली की ऊर्जा। 99 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, घटती है। और आज का अंतिम क्वेश्चन आपका हो जाएगा, दे रहा है कि किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन तय करता है। 100 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इलेक्ट्रॉनों की संख्या। तो दोस्तों यह प्रैक्टिस सेट जो हम लेकर आए थे बिहार दरोगा प्रारंभिक परीक्षा जो कि आपका होने वाला है 2023 में, उसके लिए लेकर आए थे प्रैक्टिस सेट नंबर 2। दोस्तों यह रहमान सर का बुक है KBC NANO, बहुत ही महत्वपूर्ण इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है, तो आप लोग जरूर इस प्रैक्टिस सेट को लगाएं। और आपको अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे देंगे, आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करना ना भूलें। और दोस्तों आपको अगर बिहार एसएससी जिनका भी एलडीसी का अगर परीक्षा, बिहार एसएससी एलडीसी, माफ़ कीजिएगा, एसएससी एलडीसी का अगर परीक्षा किन्हीं का अगर हो, जो कि 9 मार्च से परीक्षा शुरू हो रहा है, एडमिट कार्ड जारी कर दिया है, तो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हम इसका प्रैक्टिस सेट कराएंगे। अगर आप लोग इसमें देखना चाहते हैं तो जा कर के देख सकते हैं। और दोस्तों बिहार एसएससी का भी एडमिट कार्ड जारी हो गया है, जो कि 5 मार्च को उसका एग्जाम है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।